जब मैं 8 क्लास में था तभी मेरे को कौन मेरे भाईजान थे, वो मेरे को बस दिमाग में एक चीज़ दे दिए थे कि बाबू India से निकलो, बाहर जाके पढ़ो, India में कुछ नहीं रखा हुआ। बस वही उस दिन से फिर तक नहीं बाहर जाना, बाहर जाना मेरे को।
India में शायद पहले अटेस्टेशन का मसला होता था तो इलीगल डॉक्यूमेंट्स बच्चे फेक डॉक्यूमेंट सॉरी सबमिट कर देते थे और उसकी वजह से वो APS सिस्टम ले आए।
हुँ। हाँ।
APS certificate बनवाने का प्रोसेस क्या है ये ज़रा एक्सप्लेन करना और उसकी क्या फ़ी होती है।
तो फिर उ उसने बताया कि भाई मैंने जो कंसल्टेंसी से अपना करवाया है, वो मतलब मेरे से ₹1 चार्ज नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
वो बोल वो सीधा बोलते हैं कि हम लोग का यूनिवर्सिटी से रहता है, बस आप आपको मेरे से कराना आप करवा सकते हो। वो ₹1 उन लोग उससे चार्ज नहीं किए और उसका 50 दिन लगा वीज़ा आने में। नेक्स्ट डे जब घर आया, उसके नेक्स्ट डे मेरे को कॉल आया कि सर आपका पासपोर्ट आया हुआ। मे मे मेरी हालत खराब कि 3 दिन में कैसे मेरा पासपोर्ट आ गया, वीज़ा पक्का रिजेक्ट हो गया होगा।
हाँ।
हम स अपने दोस्त को कॉल किया कि भाई लगता है वीज़ा रिजेक्ट हो गया मेरा।
आपके पापा तो परेशान हो गए होंगे, ले भाई करा लिया इसने एक पाकिस्तान में बंदे से हो गया इधर। हो किस शहर से आप India में?
अ, मैं India से बिहार से हूँ, स्टेट बिहार पड़ता है, छोटा-सा शहर है बिहार में नवादा करके।
जहाँ वो है मिर्- मिर्ज़ापुर और गैंग्स ऑफ वासेपुर।
नहीं, नहीं, वो धनबाद में, वो घर से थोड़ा दूर पड़ता है 80 किलोमीटर।
बोलते हैं आप लोग हिंदी हो या कोई और लैंग्वेज?
हाँ, वो एक्स हाँ, हि हिंदी है, एक्सेंट भी वही स लगभग सेम है।
और मुंबई कितना दूर है आप लोगों से?
मुंबई लगभग 2000 किलोमीटर होगा।
2000 किलोमीटर। अच्छा ये तो बहुत दूर है।
हुँ।
India है भी तो कितना बड़ा आप लोगों का।
India बड़ा मेरा थोड़ा-सा और और भी आउटस्कर्ट में है।
तो भाई आप की एज क्या है
मेरी 20 अ, 21 हो जाऊँगा 2-3 महीने बाद।
और आप Germany लैंग्वेज पे जा रहे हो?
हाँ।
अ, कितनी लैंग्वेज करी हुई है आपने?
सर्टिफ़िकेट तक तो ए2 तक हो गया लेकिन हम स अ अ, क्या बोलते हैं बी1 से ज़्यादा ऊपर पे हो गए। यूट्यूब से करते-करते।
अच्छा वेरी गुड यार।
वो होगा।
आपकी परसेंटेज क्या थी ये जो India की प्लस टू की थी?
मेरी 83 थी।
83 तो बहुत अच्छी परसेंटेज है। आप लोग के तो आईटी बहुत मशहूर है, वहाँ क्यों नहीं गए?
आईटी अ, इंजीनियरिंग के लिए होता है, मेरे को एमबीबीएस करना था। तो उसके लिए नीट करना था मेरे को लेकिन क्या बोलते हैं मेरे को बचपन से था कि बा बाहर जाना पढ़ने के लिए, India में मेरे को नहीं पढ़ना।
अच्छा आपको एमबीबीएस
जब मैं 8 क्लास में था तभी मेरे को कौन मेरे भाईजान थे, वो मेरे को बस दिमाग में एक चीज़ दे दिए थे कि बाबू India से निकलो, बाहर जाके पढ़ो, India में कुछ नहीं रखा हुआ। बस वही उस दिन से फिर था कि नहीं बाहर जाना, बाहर जाना मेरे को।
सही है। अच्छा तो आप अभी कौन से कोर्स पे जा रहे हो Germany?
अभी अ, लैंग्वेज पे ही जा रहा हूँ।
और उसके बाद एमबीबीएस करने का इरादा है?
ह हाँ, ए एमबीबीएस करने का है, पूरा इरादा एमबीबीएस करने का है।
ठीक है, फिलहाल आपका फिर बिजनेस का लेटर होगा शायद जो आपका एडमिशन हुआ होगा।
हाँ, हाँ।
और ये कितने टाइम से आप प्रोसेस कर रहे हो हमारे से?
1 मार्च को शुरू किया था।
सितंबर में गालिबन रवाना हो जाएंगे Germany.
हाँ, ल अ, 1 अक्टूबर को।
अक्टूबर में रवानगी है, ठीक है। अच्छा जी अफाक, फर्स्ट क्वेश्चन आप मुझे बताइए क्यों Germany क्यों सिलेक्ट किया भाई आपने?
अ, भाईजान ऐसा है कि पहली बात तो एजुकेशन बहुत अफोर्डेबल है और दूसरी बात है फ- Germany के फुटबॉल नेशनल टीम मेरे को पसंद है।
हाँ। अच्छा, फुट, फुटबॉल बहुत पसंद है आपको।
अ, वो
दूसरी बात, ऐसा आप 21 22 काफ़ी मैच्योर हो गए होगे अब तक, तो आपको मैं कैसे मिला और आपने ऐसा क्यों, क्योंकि मुझे इतना नहीं जानना आपसे प्रोसेस, मैं 100 वीडियोस बना चुका हूँ उसके ऊपर और India वाले भी काफ़ी स्टूडेंट्स की बना चुका हूँ, उनमें से कुछ अपलोड भी कर चुका हूँ, मगर ये एक सवाल, अगर ये वीडियो यूट्यूब तक पहुंची तो ऐसा मैं कहाँ से मिला और मुझसे ही क्यों प्रोसेस करवा लिया आपने?
आ, ब- बहुत बहुत अ, ये कहानी है।
ask about Europe से क्यों करा लिया?
अ, एक अ, जब मैं 2020 था जब ईयर चल रहा था तो उस वक्त मैंने बस अपना टेंथ कंप्लीट ही किया था।
हम्म। हम्म।
तो उस वक्त एक यूट्यूब मतलब अभी भी यूट्यूबर है वो निखिलेश धूरे करके, तो मैं उनके वीडियोस देखता था Study in Germany के रिलेटेड।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने एक वीडियो अपलोड किया था कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन का न्यू ईयर था तो कैसे न्यू ईयर सेलिब्रेट करते Germany में, तो वो कुछ उस वक्त शायद कोविड था तो उस वक्त कोई दिखाया नहीं।
हम्म।
तो फिर हम बस ऐसे ही सर्च किया था यूट्यूब पे कि new year celebration in Germany, तो आपकी वीडियो आई थी उस वक्त मिनहाल रिजवी था चैनल का नाम।
सही है। सही।
तो बस वो था, आपको वीडियो याद भी है कि ये फायरवर्क्स बैन थे उस वक्त, तो आप, कोई आप लोग बाहर जा करके कहीं पे ऐसे ही करके फायरवर्क्स फोड़े थे, आप अपने कार से घूम रहे थे, तो बस वहां से आप, आपका चैनल मिला मेरे को।
हाँ। अच्छा हाँ, मैं अपने यूनिवर्सिटी के दोस्तों के साथ गया था, मुझे याद आ गई वो एक वीडियो।
हाँ।
हाँ, मुझे पता चल गया आप किस वीडियो के।
तो फिर नेक्स्ट डे हम छत पे बैठ करके ठंडी में आपकी उस वक्त तक की आपने जितने वीडियोस अपलोड किए थे Germany के, आप शायद पहले पोलैंड में थे तो चार पांच वीडियो पोलैंड के थे, मैंने एक दिन में पूरे वीडियोस पूरे एकदम देख करके खत्म किए हुए थे।
हम्म। हम्म। सही।
बस उस उसके बाद बस कि अब नहीं, अब प्रोसेस कराना है तो बस मिनहाल बान से कराना और फिर नहीं करना किसी से फिर।
तो ये आपके घर वालों ने कुछ नहीं कहा कि यार मतलब India और पाकिस्तान का तो चलता है ना थोड़ा छत्तीस का आंकड़ा, तो घर वालों ने कुछ नहीं कहा? बाय the way मतलब ऐसे नहीं, क्योंकि मैं ना जब India का इंशाल्लाह एक दिन वीज़ा अप्लाई करूंगा और यही सारी वीडियोस दिखाऊंगा, मैं बोलूंगा नहीं भाई आई कम इन पीस, मैं आप लोगों का दोस्त हूँ, ये देखो कितने सारे Indian लोगों की भी मैं मदद करता हूँ।
मेरे पापा मम्मी को उतना नहीं था, मेरे बहुत सारे रिलेटिव कराची में रहते हैं, मतलब मेरे चचा भी रहते हैं, चचा भी कराची में रहते हैं, इस्लामाबाद में रहते हैं, तो पापा को उतना ये नहीं था मेरे।
तो अच्छा, तो उन्होंने बोला बस कर रहे हो कर लो, कोई बात नहीं।
हाँ, कर कर रहे कर रहे बाहर जाना, किसी से कराना है उसी से करा लो, क्या ये करना है।
चलो वेरी गुड, समझ गया मैं सारी बात आपकी। अच्छा जी, how did you come के आपने एमबीबीएस ही करना है वहाँ पे ना, क्योंकि एमबीबीएस तो बहुत टफ कोर्स है और आप जर्मन में होता है एमबीबीएस Germany में। फिर आपको जर्मन लैंग्वेज आपने ए टू तक वैसे कर ली और बी वन आपने कर लिया है आपको लगता है, तो क्या सोचा उसके बारे में?
जो डॉक्टर बचपन से शौक था कि डॉक्टर बनना है।
हम्म।
वो मेरे घर में पूरा मेरे को बचपन से ही माहौल दिया गया कि तेरे को डॉक्टर ही बनना है, बस इस इस इसके लिए वो यहाँ फिक्स है कि एमबीबीएस करना है। एक साल ऐसे ही बस ट्राई किया था नीट का, लेकिन वो था कि बस ऐसे ही पढ़ लिया नीट के लिए, वो इंटरेस्ट कभी भी था नहीं कि India से मेरे को नीट करना है, तो वो हुआ ही नहीं। बस बस नीट का एग्ज़ाम दिया वो जैसे तैसे करके, बस पापा मम्मी के दिल के तसल्ली के लिए कि हाँ मेरा बेटा ट्राई किया एक बार नीट का एग्ज़ाम। उसके बाद फिर पुणे गए हम, पुणे पड़ता है मुंबई के बगल में, वहाँ से मैंने फिर जर्मन अपनी शुरू कर दी सीखने के लिए।
सही।
जो मेरे को लग रहा है कि मैंने गलती की, वो बहुत लंबा टाइम खींच लिया उन्होंने, ए वन ए टू कराने में आठ नौ महीने ले लिए उन लोगों ने।
ओ।
वो, वो जब A one A two complete हुआ फिर जा करके मेरे को पता चलता है कि यूट्यूब से करते तो हम शायद तीन चार महीने में कंप्लीट कर लेते ए वन ए टू अपना।
बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म।
लेकिन मेरे को उतना नॉलेज था नहीं, तो इसी में मेरा इतना लेट हो गया मेरे को जाने में।
और फिर APS certificate भी India से होता है?
नहीं, APS certificate India से होता है। जब मैंने अप्लाई किया था भाईजान तो अ, मेरा बस दस दिन में APS certificate आ गया था।
कब अप्लाई किया था आपने APS certificate?
मैंने अ, मैंने अ, क्या बोलते हैं, नवंबर टेन को अप्लाई किया था ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में, और मेरा पच्चीस नवंबर तक मेरा APS certificate आ गया था।
सही। अच्छा, क्योंकि मैंने सुना, क्योंकि मैं India के लोगों का बहुत रिलेटिवली कम केसेस करता हूँ, तो नंबर वन कि मैंने तो सुना है APS बहुत टाइम लगता है, क्योंकि आपसे पहले मैंने और स्टूडेंट्स का कुछ करा, उनके चार महीने लग गए APS आने में। अभी भी मैं कुछ Indian students का कर रहा हूँ, उनका भी टाइम लगा।
मेरे
आपके दस दिन कैसे, कोई अलग है चीज़?
मैंने German सर्टिफिकेट साथ में अटैच करके दिया था अपना लैंग्वेज का, और
सही है। तो अगर German सर्टिफिकेट साथ में अटैच करके दो तो जल्दी बन जाता है APS.
जल्दी मिल जाता। अगर आप बस टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट दे दीजिएगा तो फिर मेरे एक दोस्त के आठ महीने लगे।
अच्छा।
हाँ, वो बस टेंथ और ट्वेल्थ का, वो क्या बोला मेरे को कि भाई तू भी अपना दे दे और आ ही जाएगा दोनों भाई का साथ में।
हम्म।
हम बोला नहीं भाई, हम अपना जर्मन का सर्टिफिकेट के साथ देंगे, हम किसी से सुने कि वो जल्दी आता है। तो मैंने अपना, मेरा पंद्रह दिन में आ गया लगभग।
और दस दिन में आ गया। हाँ, क्योंकि मेरी आपसे एक दफ़ा बात हुई थी कैलेंडली पे, फिर कुछ ही दिनों बाद आपने दोबारा क्लास बुक कर ली थी कि मेरा APS certificate आ गया।
हाँ। हाँ।
मैंने बोला अच्छा आ गया, तो मैंने बोला चलो ठीक है कर लेते हैं।
हाँ।
अच्छा, एक एक और क्वेश्चन, APS certificate बनवाने का प्रोसेस क्या है, ये ज़रा एक्सप्लेन करना, और उसकी क्या फ़ी होती है?
उसके पहले आपको अपने APS का वो पूरा एक वेबसाइट है जिसपे आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ते हैं, पूरा अपना एकेडमिक पूरा बताना पड़ता है कि टेंथ ट्वेल्थ, उसके बाद अगर आप बैचलर्स के लिए जा रहे हो या बैचलर्स यहाँ से कुछ किए हो सेमेस्टर, तो उसकी भी सारी डिटेल्स भरनी पड़ती है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद एटीन थाउजेंड फीस है शायद, मैंने जब किया था तो एटीन थाउजेंड, अभी भी शायद उतनी ही होगी।
हम्म।
एटीन थाउजेंड फीस आपको जमा करनी पड़ती है। उसके बाद फिर उन सारे डॉक्यूमेंट जो आपने ऑनलाइन जमा किया उसको फिर आपको बाय पोस्ट या फिर आप खुद से जा करके आप APS के ऑफिस में आपको जमा करना पड़ता है दिल्ली में।
दिल्ली में, और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स?
हाँ, हाँ, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स उन, उनकी फ़ोटोज़ कॉपी एक एनवेलप में करके आपको जमा करनी पड़ती है।
कॉपीज़।
और फिर आ, फिर आप जल्दी से
ठीक है, और वो कॉपीज़ हैं सिर्फ बेसिक कॉपीज़ या उन्हें कहीं से अटेस्ट या कुछ करना पड़ता है?
नहीं नहीं नहीं, वो टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट या आप बैच मास्टर्स के लिए जा रहे हो तो बैचलर्स की मार्कशीट और भी जो सर्टिफिकेट होते हैं वो क्या बोलते हैं माइग्रेशन सर्टिफिकेट, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, वो सब बस होती है। पासपोर्ट की कॉपी नॉर्मल जो ये होते हैं बस वो।
सही है। और 18,000 फी पूरे डॉक्यूमेंट्स की है।
हाँ, वो पूरे डॉक्यूमेंट के आपको ऑनलाइन ही जमा करनी पड़ती है। वो ऑनलाइन कीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा होता है, वो बाय पोस्ट या चेक आप भेजिएगा तो वो बहुत लंबा टाइम ले लेता है उसको अप्रूव करने में। आप ऑनलाइन कीजिए वो पाँच मिनट में अप्रूव करके दे देता है आपको।
और फिर बाय पोस्ट भेज दो या दिल्ली चले जाओ और अब वो आपको APS certificate.
हाँ, दिल्ली चले जाओ, अगर आप दिल्ली पास में पड़ता है तो आप दिल्ली चले जाइए, या बाय पोस्ट पड़ता है तो फिर आप आपकी मर्ज़ी है। हम तो हम तो मतलब अपने से ही जाके किया था, मेरे को वो पोस्ट पे इतना नहीं था कि इतना टाइम लगेगा। मैंने दिल्ली का टिकट किया, मेरे से ज़्यादा दूर नहीं पड़ता दिल्ली, एक ही हज़ार किलोमीटर है। तो
1000 किलोमीटर ज़्यादा दूर नहीं है। <laughs> नाइस।
ट्रेन चलती है ना भाईजान की, रात में बैठो ट्रेन पे, सुबह उतर जाओ दिल्ली।
हाँ।
तो वो ऑफिस के बाहर गार्ड बैठे हुए रहते हैं, उनको बोलना कि एपीएस के लिए आया, तो वो गार्ड नीचे एक बॉक्स रखा हुआ रहता है, उसके अंदर वो एनवेलप डाल दीजिए आप, आप चले जाइए वहां से।
सही है। आजकल तो India में वो भी है, डॉक्टर हॉस्पिटल में कुछ हुआ है ना India में, बहुत फेमस हुई है न्यूज़।
वो हाँ वो हाँ, वो कोलकाता में हुआ वो लड़की के साथ।
वो, वो आपके कितना दूर है?
वो वो बगल में मेरा, वो वीजा का interview वहीं था मेरा, वो ज्यादा दूर नहीं है मेरे से।
अच्छा हाँ, तो उसी बात से visa interview पे आते हैं। अच्छा, APS certificate ले लिया, ए वन ए टू का सर्टिफिकेट कर लिया, उसके बाद आपने मुझसे राब्ता करा, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ।
फिर जब आपने मुझसे राब्ता करा तो हमने आपका प्रोसेस शुरू कर दिया, within two to three months वो प्रोसेस कंप्लीट हो गया। फिर आपने थ्री मंथ्स हो गए।
थ्री मंथ्स लगे थे गिन करके।
तो अब इसके बाद होता है visa interview.
हम्म।
तो visa interview कैसे लेना होता है और कितनी जल्दी मिल जाता है, ये मुझे बताओ।
मेरा जो कॉन्सुलेट था भाईजान, वहाँ interview, वहाँ एक सवाल नहीं पूछते किसी से। अ, मुंबई और दिल्ली के कॉन्सुलेट में आपको एक पेज दे देते हैं, वो आपको पेज हम भेजे भी थे कि इस मृणाल भाई ये शायद क्वेश्चन पूछते हैं, लेकिन मेरे कॉन्सुलेट में एक सवाल नहीं होता।
हम्म। हाँ, आपने भेजा था। हम्म।
मैं अंदर गया visa interview के लिए, मेरे को लगा शायद कुछ सवाल पूछेंगे। वहाँ पे तीन तीन मैडम बैठी रहती हैं, उनमें से कोई एक आपको मेरे को बुलाई और उसके बाद वो मेरा चेक की कि सारे डॉक्यूमेंट सही ऑर्डर में है कि नहीं है, जितने डॉक्यूमेंट्स चेकलिस्ट में रहते हैं वो सारे ऑर्डर में है कि नहीं।
हम्म।
उसके बाद मेरा फीस जमा करवाई, सात हज़ार पाँच सौ रुपये लगते हैं फीस के, और बायोमेट्रिक्स हुआ, दस मिनट लगा मेरे को बस।
सही है। सात हज़ार पाँच सौ रुपये Indian, सेवेंटी फाइव यूरोस, वही सेम एज पाकिस्तान।
हाँ हाँ।
ठीक है। तो उसके बाद आपका कितने दिन में वीज़ा आया?
तीन दिन।
तीन दिन में वीज़ा आ गया, वेरी गुड। अच्छा, एक बात यह है कि जो भी लोग देख रहे हैं ये वीडियो, इंटरव्यू की तैयारी, वो इंटरव्यू के बेशक सवाल नहीं पूछते, मगर अफाक बता रहा है जैसे इसने लिस्ट भेजी फिर उसकी तैयारी ज़रूर करी। आप फिर भी इंटरव्यू की तैयारी करके जाओ।
हुँ।
ए वन ए टू मुझे लगता है इसका वीज़ा सिर्फ तीन दिन में आ गया था, तो उसका मुझे, मैं आपको बताता हूँ क्योंकि India से मैंने जितने भी केसेस करे हैं ना, जिन बच्चों की प्रोफाइल स्ट्रांग होती है ना, नंबर वन आपकी परसेंटेज अच्छी थी प्लस टू की, इंटर की, और दूसरा आपने ए वन ए टू करा हुआ था, तो ए वन ए टू अगर आप लोग भी कर लोगे ना तो मुझे लगता है ए वन ए टू से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है और वीज़ा बहुत जल्दी आ जाता है।
मेरे 3 दोस्त अभी Germany में भाईजान, उन लोगों ने भी सेम वही सेम था ए1 ए2 एक तो ने तो बी1 भी किया था।
हम्म।
हमको लगता है बस मेरा वीज़ा पहले आया है। अब आपके क्लाइंट है इसलिए ये नहीं पता, बाकी सबका 30 दिन से प्लस लगा है।
अच्छा, तो इतना ज़्यादा कुछ का शायद कॉन्सुलेट की वजह से, वो भी कोलकाता कॉन्सुलेट गए थे,
मैंने उस हाँ, वो भी कॉन कोलकाता कॉन्सुलेट गए थे।
फिर शायद आप मेरे ही क्लाइंट हो इसकी वजह से।
हाँ।
<laughs>
अ, मेरा जब मेरे मैंने अगल नेक्स्ट डे जब घर आया, उसके नेक्स्ट डे मेरे को कॉल आया कि सर आपका पासपोर्ट आया हुआ। मे मे मेरी हालत ख़राब कि 3 दिन में कैसे मेरा पासपोर्ट आ गया, वीज़ा पक्का रिजेक्ट हो गया होगा।
हाँ,
हम स अपने दोस्त को कॉल किया कि भाई लगता है वीज़ा रिजेक्ट हो गया मेरा। हम जब जाकर के देखते हैं, वो हम देखे ये क्या 3 दिन में कैसे आ गया?
दिखाओ अपना वीज़ा। आपके पापा तो परेशान हो गए होंगे, ले भाई करा लिया इसने, एक पाकिस्तान में बंदे से हो गया वीज़ा। वेरी गुड यार। कितने टाइम का वीज़ा लगा? छः महीने का?
नहीं, 1 साल का।
एक साल का वीज़ा लगा है, चलो।
हाँ।
और ये स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट अक्टूबर से ही।
1st अक्टूबर से स्टार्ट होगा तो 2nd अक्टूबर की फ्लाइट की।
वेरी गुड, सही किया ये वाली चीज़।
वो सेक 2nd अक्टूबर में गांधी जयंती रहती है तो शायद रश कम हो एयरपोर्ट पे जाने में। तो वो नेशनल हॉलिडे रहता है India में, नेशनल हॉलिडे।
हाँ, अब इसका मुझे पता नहीं, नेशनल हॉलीडे सही है। अच्छा, सेकंड चीज़, अब आप मुझे ये बताइए कि अब आप Germany जा रहे हैं, वीज़ा लग गया, एवरीथिंग इज डन, अब क्या प्लान है आपका Germany जाकर? अ, क्योंकि आप अपने दोस्तों वाले शहर में तो जा नहीं रहे होगे, अलग शहर में जा रहे हो।
German नहीं, नहीं।
वो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में गए हैं पब्लिक?
सब प्राइवेट India का जितना कॉन्सुलेट कराता है, वो सब प्राइवेट में कराता है।
इसलिए थर्टी डेज हुआ है, इसलिए आप पब्लिक में जा रहे हो, इसलिए आपका शायद जल्दी वीज़ा। उन्होंने बोला यार इतनी अच्छी प्रोफाइल है और इसकी है भी पब्लिक यूनिवर्सिटी, तो इसलिए शायद जल्दी वीज़ा आ गया। मुझे पता नहीं है, हो सकता है आपका लक भी हो, मगर शायद इसलिए।
अ
और मैंने सुना है India में सब आते हैं तो वो प्राइवेट ही में आते हैं, पब्लिक में बहुत कम ही आते हैं।
अ, वो उन लोग का शायद कट रहता है वो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ से। मेरा एक दोस्त है अ, जमशेदपुर का है, वो आप शायद 2 लड़के का जमशेदपुर का India का करवाए थे बहुत पहले, आपको याद होगा कि नहीं होगा।
हाँ, कमीशन। हाँ, फिरोज़ और शकीब।
लेकिन हाँ, उन है अपलोड वीडियोज़ उनका भी।
अच्छा,
हम वही वीडियो दिखाए थे पापा को देखिए India का भी स्टूडेंट का कराए Germany में।
India के बहुत सारे हैं, बस मुझे अपलोड करने का इतना टाइम नहीं मिलता। इनफैक्ट अभी मैं बैठा हुआ एक वीडियो एडिट कर रहा था, खुद ही एडिट करता हूँ क्योंकि मैं अपनी वीडियोस, तो मैं वो एडिट कर रहा था बैठा हुआ वीडियो, तो इतने में मैंने सोचा मैं आपसे, आपका मैसेज आ गया तो मैंने बोला अब मैं ये फारिग हो जाता हूँ, तो आज वो वीडियो एडिट नहीं हो पाएगी, तब वो कल करूँगा मैं।
हाँ। तो फिर उ उसने बताया कि भाई मैंने जो कंसल्टेंसी से अपना करवाया है, वो मतलब मेरे से ₹1 चार्ज नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
वो बोल वो सीधा बोलते हैं कि हम लोग का यूनिवर्सिटी से रहता है, बस आप आपको मेरे से कराना आप करवा सकते हो। वो ₹1 उन लोग उससे चार्ज नहीं किए और उसका स
मगर यूनिवर्सिटी उनको बहुत ज़्यादा पैसे देती है ना,
हाँ, और उसका 50 दिन लगा वीज़ा आने में।
और उसकी फ़ी होगी दस हज़ार यूरो साल की।
हाँ, उससे ज़्यादा ही है शायद और उसका interview भी हुआ था कोल कोलकाता कंसुलेट में। अ, हाँ।
हाँ भाई, ये प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ से, इसलिए मैं तो पाकिस्तान में भी सबको बोलता हूँ और India जिस जो भी वीडियोस देखता हूँ मैं उनको यही बोलता हूँ कि आप प्राइवेट से बचो। Germany जाना है और फिर भी प्राइवेट में जाना है तो क्या फ़ायदा,
यहाँ की सारी कॉन्सुलेट यही कराती है भाईजान। हम हम मेरे को जान हम लोग उतना अफोर्ड नहीं कर पाते। मेरा नवंबर से मार्च तक का डिले इसी में हो गया कि पापा के पास उस वक़्त पैसे ही नहीं थे कि मतलब कि हम सब कुछ अफोर्ड कर सकें।
ब्लॉक अकाउंट वगैरह।
वो हाँ, ब्लॉक अकाउंट के पैसे उसके बाद अ, बाकी सबकी भी फीस पापा एक बार जब पैसे जमा अच्छे से कर लिए तो फिर हम आपको कॉन्टैक्ट किए अ, फरवरी के लास्ट डे को कि भाईजान हुसैन भान का नंबर फिर दीजिए, फिर हम आगे का प्रोसेस करते हैं।
हम्म। हाँ, आपकी तो सारी फाइल प्रिपरेशन हुसैन ने ही करवाई है।
हाँ।
अ, बहुत सारे लोग ये वीडियो देख रहे हैं, India से भी देखेंगे ही, क्योंकि मैं टाइटल में ही लिख दूंगा India से कैसे। तो कोई ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ पूरे प्रोसेस की जो आप बताना चाहो कि इन चीज़ों का ख्याल रखना जा, रखा जाना चाहिए।
सारे डॉक्यूमेंट सही रखो, बाकी सब तो मिनहाल भाई सँभाल लेंगे।
<laughs> अगर मुझसे करवाया। अच्छा, कोई जो डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट होते हैं वो कहीं से अटेस्ट होने की ज़रूरत होती है, बस APS मिल गया फाइनल हो गया डॉक्यूमेंट्स,
अ, APS ही ज़रूरी होता है, वो APS अगर आपका आ गया तो उसके बाद फिर आपके जो बाकी के मार्कशीट्स होते हैं बस वही चा चाहिए होता है और कुछ नहीं चाहिए होता है।
कोई अटेस्टेशन की ज़रूरत नहीं है,
औ और कोई कोई अटेस्टिफिकेशन नहीं, कोई एफिडेविट नहीं, कहीं से कुछ लिखवा करके लेके आना नहीं। हाँ, बस एक लेटर ऑफ मोटिवेशन बस और ऑफर लेटर।
क्योंकि India में शायद पहले अटेस्टेशन का मसला होता था तो इलीगल डॉक्यूमेंट्स बच्चे फेक डॉक्यूमेंट्स सॉरी सबमिट कर देते थे और उसकी वजह से वो APS सिस्टम ले आए कि अब कोई फेक, क्योंकि पाकिस्तान में ना अटेस्ट होते हैं डॉक्यूमेंट्स, वो पीछे कोड लिखा हुआ होता है, उस कोड से पता चल जाता है असली है नकली है।
हुँ। हाँ। हुँ।
तो आप लोग के यहाँ ऐसा नहीं होता था शायद, तो उसकी वजह से अब APS की वजह से काफ़ी आसान हो गया है।
नहीं, नहीं।
और आपको अपॉइंटमेंट कितने दिन में मिल जाती है ये कोलकाता कॉन्सुलेट में?
अ, मेरे को तो मैंने अ, मैंने तो 2 दिन बाद ही बुक की थी। अगर आप चाहे कोलकाता कॉन्सुलेट में तो आप अगले दिन के अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं।
मतलब APS आने की वजह से अपॉइंटमेंट्स का मसला काफ़ी हद तक सॉल्व हो गया है, क्योंकि पिछले साल
हाँ, नहीं, नहीं ज़ द दिल्ली और मुंबई में तो 2-2 महीने, 3-3 महीने के बाद की अपॉइंटमेंट भी नहीं मिल रही बच्चों को।
अच्छा, तो ऐसा कुछ होता है कि दिल्ली वाले बच्चे दिल्ली में ही जाएंगे और कोलकाता या अच्छा,
कोलकाता हाँ, हाँ। रीजन डिवाइडेड है कि एक तरफ का रीजन कोलकाता में, एक तरफ का दिल्ली, मुंबई में, इस तरीके से रहता है। दिल्ली, मुंबई में सबसे बुरा हाल है अपॉइंटमेंट का और कोलकाता में, चेन्नई में ये सब में बहुत आसान है, वो सब तुरंत मिल जाती है अपॉइंटमेंट।
तो पाकिस्तानी की तरह है कि कराची कॉन्सुलेट में बहुत आसानी से मिल जाती है, मगर अब उसमें भी एक महीना दो महीने लग जाते हैं, और इस्लामाबाद में छः महीने भी लग जाते हैं।
हाँ। नहीं, इसमें तो आप अ, कहीं से कर सकते
मगर पाकिस्तान में ऐसा भी है ना कि इतना फेक डॉक्यूमेंटेशन का सिस्टम नहीं है, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेड होते हैं, वो पता चल जाते हैं।
दिल्ली दिल्ली का बहुत बुरा हाल है।
अगर पता चल जाए तो फ़ौरन पाँच साल का बैन लगता है। तो India में जब से ये आए तो ठीक है। आपका अब हमारे से शायद मार्च टिल अगस्त, अब छः महीने का राब्ता होने वाला है हमारे साथ। भाई आपका कैसा वक्त गुजरा?
बहुत अच्छा वक़्त गुज़रा। हुसैन भाई बहुत अच्छे हैं वो मतलब मैसेज करो तो फिर अ, 4-5 घंटे बाद max to max next day तो रिप्लाई आ ही जाएगा हुसैन भाई का। इतना इतना लेट नहीं करते वो रिप्लाई करने में।
सही है, डन हो गया। और I wish you all the best. आप जाओ मज़े से अब Germany और वहाँ जाके ठीक से पढ़ाई करो। आपके बाद ये आपका पीछे छोटा भाई है, इसका प्रोसेस कर दूंगा, ठीक है?
करन करवाना है करवाना अभी तो 12th में है वो बस।
<laughs> सही है, बस उससे उसकी भी अगर आपके जैसी परसेंटेज आई तो फिर ठीक है।
उसका भी करवाना है।
टेक केयर ऑफ।
हाँ, वो वही मसला है बस।
हाँ बस इंशाल्लाह ज़रूर आ जाएगी।
हाँ, ठीक है, ठीक है।
भाई अगर आप लोग मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो ये रहे लिंक्स, इन लिंक्स के थ्रू आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं या कैलेंडली पे हमेशा क्लास बुक कर सकते हैं। और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें ये चैनल, India वाले अगर देख रहे हैं तो वो लोग भी, मैं काफ़ी ज़्यादा कोशिश करता हूँ हेल्प करने की। और तो आई सपोज आज के लिए इतना ही, फिर कल मिलते हैं ना। पीस आउट कर दो भैया फाक।
अस्सलाम वालेकुम। सब।
वालेकुम अस्सलाम।